हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. आज हम बनाने वाले चार डिफरेंट तरह के मोहिटोज जो कि बहुत ही जल्दी बनेंगे, टेस्टी होंगे। मैंगो होगा, वाटरमेलन होगा, Virgin Mojito जो हर घर में हर बच्चे को पसंद है। बच्चे क्या बड़े सब पसंद करते हैं रिफ्रेशिंग ड्रिंक। और साथ में मैं Jaljeera Mojito भी बनाऊंगी। ये रेसिपीज़ बहुत ही आसान होंगी और इस गर्मी में आपके बहुत काम आएंगी। तो चलिए देर नहीं करते, बना लेते हैं। मैं मोहिटोज़ बनाने से पहले मैं आपको बता दूं, कॉमन इंग्रेडिएंट्स जो मुझे हर बार चाहिए वो है नींबू के इस तरह से कटे हुए टुकड़े, जिनके बीज निकाल लीजिए। साथ ही पुदीना के पत्ते चाहिए, मिंट लीव्स चाहिए, लेमन के आपको छोटे छोटे टुकड़े चाहिए और पुदीना भी फ्रेश होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, साफ अच्छे से करके फिर यूज़ कीजिए। पिसी हुई चीनी भी हमें चाहिए होगी, चीनी ले लीजिए, उसे पीस लीजिए। घर पर रखी जो चीनी है उसे मिक्सी में मैंने पीस लिया है। हमें आराम रहेगा अगर हम ये पहले से ही तैयारी करके रखेंगे। और साथ में नींबू का रस भी निकाल कर रख लीजिए। मैंने काफ़ी सारा नींबुओं का रस, मतलब छः सात नींबुओं का रस निकाल लिया है। तो अब ये मैं चारों रेसिपीज़ में इस्तेमाल करने वाली हूँ चीज़ें। सबसे पहले मैंगो मोहितो बना रहे हैं। मैंगो सब बच्चों को अच्छे लगते हैं, बड़ों को अच्छे लगते हैं। मोहितो बन जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। इसके लिए एक मैंगो का हम पल्प निकालेंगे और एक मैंगो के मैंने इसे टुकड़े निकाल के रख लिए हैं। मैंगो के पल्प को इस तरह से मिक्सी में डाल दीजिए, क्योंकि हम इसे ब्लेंड करने वाले हैं, बहुत अच्छे से एकदम स्मूथ करने वाले हैं। साथ ही इसमें पिसी चीनी ऐड कर देंगे, क्योंकि हमें मीठा ड्रिंक ही स्वाद लगेगा और आम इतने मीठे नहीं आते। और थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे, क्योंकि हम इसका एक लिक्विड सा गाढ़ा सा हम बनाएंगे पल्प। तो इसे अब ब्लेंड करने वाले हैं। बस पानी, चीनी और आम है, इसे मिक्सी में डालिए और स्मूथ सी प्यूरी बना लीजिए। बहुत पतली नहीं होनी चाहिए इस तरह से, क्योंकि हमने ऊपर से सोडा डालना है। जो भी मोहितो बनाएंगे उसमें सोडा ज़रूर ऐड करना है हमें। मोहितो हम इस ग्लास में सर्व करने वाले हैं, लेकिन मोहितो के लिए कुछ स्पेशली पहले हाथ से थोड़ा सा पाउंड किया जाता है पुदीना के पत्ते और नींबू को। तो इसके लिए मैं स्टील का ग्लास इस्तेमाल करूँगी। तो ग्लास में पहले डालें कुछ पुदीना के पत्ते, जिसे हम पाउंड करेंगे, थोड़ा क्रश करेंगे। और इसमें अब हम नींबू के टुकड़े भी डालेंगे। मैं इसमें चार टुकड़े नींबू के डाल रही हूँ, छोटे वाले, इस तरीके से, क्योंकि नींबू को जब हम हाथ से थोड़ा सा कूटेंगे तो छिलके का स्वाद भी आता है इसमें, जिससे खाने में बहुत मज़ा आएगा, मतलब पीने में बहुत मज़ा आएगा। अब मैं इसमें पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। चीनी हमने पल्प बनाया मैंगो का, उसमें ऐड की है, लेकिन सोडा मैं यूज़ करूँगी, सोडा फीका रहता है तो चीनी थोड़ी इसलिए ऐड की है। और इसमें अब मैंगो के टुकड़े डाल रहे हैं, दो चार चम्मच डाल दीजिए। और अब हम इसे कूट देंगे। इस तरह से कूटनी जो होती है सबके घर में होती है, तो इसी को इस्तेमाल कीजिए। तो बेलन से कर सकते हैं आप, चम्मच से कर सकते हैं, अगर वो भी नहीं है चम्मच से आप क्रश कर सकते हैं। अब इसे थोड़ा सा बस दो चार बार ऐसे क्रश करेंगे तो नींबू का भी स्वाद आ जाएगा, पुदीना भी कुट जाएगा और आम भी हमारा हल्का हल्का क्रश हो गया। और इसे नींबू का रस तो हमने डाला ही नहीं, वो भी मैं डाल देती हूँ। दो टीस्पून नींबू का रस काफ़ी है, क्योंकि मैंगो का भी अपना फ्लेवर आना चाहिए। इसे मिक्स कर दीजिए और इसे अब सर्विंग ग्लास में हम ऐड कर रहे हैं। जिस ग्लास में हमने सर्व करना है उसमें ऐड कीजिए।
और अब हम ऐड करें जो हमने मैंगो का पल्प बना कर रखा था मिक्सी में चीनी के साथ और थोड़े से पानी के साथ। इसे ऐड कर दीजिए और सोडा डालने के लिए जगह छोड़ दीजिए थोड़ी सी। मैं इसमें ठंडा ठंडा सोडा डाल रही हूँ, आप इसमें बर्फ़ के टुकड़े भी डाल सकते हैं और सोडा हर रेसिपी में डलेगा जो भी हम मोहितो बनाएंगे क्योंकि वो स्पार्कलिंग होना चाहिए। अब पुदीने के पत्ते से इसे सजाते हैं और हमारा मैंगो मोहितो बिल्कुल बन के रेडी है। तो देखिए फटाफट से हमारा मैंगो मोहितो बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला। इसे पीजिए और अब चलते हैं अगली रेसिपी की तरफ। अब हम बनाएंगे वाटरमेलन मोहितो जो कि बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। इसके लिए आपको चाहिए तरबूज इस तरह से कटा हुआ, इसको मिक्सी में चलाएंगे और छोटे टुकड़े भी चाहिए वाटरमेलन या तरबूज के, इसके बीज निकाल लीजिए। मिक्सी में मैंने बड़े टुकड़े डाले हैं तरबूज के। अब इसमें चीनी ऐड करूंगी क्योंकि चीनी आजकल मीठे कहाँ आ रहे हैं इतने फल। बस अब तरबूज का रस निकालेंगे। इसके लिए कुछ नहीं करना आपको, मिक्सी का जार लगाइए चलाइए, इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे। बिना पानी ऐड किए तरबूज को आप ब्लेंड कीजिए। देखिए कितना अच्छा तरबूज का रस निकला है और अच्छे से बारीक कर लीजिए इसे। अब हम छानेंगे। देखिए वाटरमेलन का जूस अब मैं छान रही हूँ, इसको अब हम इस्तेमाल करने वाले हैं अपने मोहितो के लिए। ये बहुत टेस्टी सा वाटरमेलन का जूस है, आप वैसे भी बर्फ़ डाल के पीना चाहें तो इस तरह से पी सकते हैं, मज़ा आएगा। अब मोहितो बनाने के लिए वही हम चीज़ें दोबारा से रिपीट करेंगे। पहले हमने आम के टुकड़े लिए थे, अब हम ले रहे हैं वाटरमेलन के टुकड़े और नींबू का रस डालेंगे दो टीस्पून के करीब और साथ ही हम इसमें चीनी भी ऐड करने वाले हैं। वैसे हमने तरबूज ब्लेंड किया तो उसमें हमने चीनी डाली थी, लेकिन तरबूज में अभी हम सोडा भी ऐड करेंगे, तो इस वजह से थोड़ा सा मीठा यूज़ करेंगे इसमें चीनी और नींबू के टुकड़े तो चाहिए ही स्वाद बढ़ाने के लिए। बस फिर से इसे पुदीना के पत्ते डालकर क्रश करते हैं। बस थोड़े से पुदीना लीव्स और जो बेसिक स्वाद रहता है मोहितो का वो मिंट लीव्स और लेमन से आता है, वो बहुत ज़रूरी है। इसे क्रश कीजिए। देखिए बहुत अच्छा सा टेम्पटिंग सा हमारा बेस रेडी हो गया है वाटरमेलन मोहितो के लिए। इसे फिर सर्विंग ग्लास में डालते हैं। साथ में ये जो हमने वाटरमेलन का जूस निकाला था वो ऐड करेंगे और सोडा भी हमने डालना है, उसके लिए जगह छोड़ दीजिए। जो भी ड्रिंक हम पीते हैं अगर बहुत ठंडी ना हो तो मज़ा नहीं आता, तो आप बर्फ़ को भी इस तरह से कूट कर जिस ग्लास में आपने पहले कूटा थे फल वगैरह तो उसमें ही आप बर्फ़ को कूट कर भी ऐड कर सकते हैं। बर्फ़ डालिए, साथ में ऊपर डालिए सोडा जो बहुत ज़रूरी है। अब मेरे से वो क्लिप नहीं मैंने ऐड किया, लेकिन सोडा ज़रूर डालिए, मोहितो का स्वाद सोडा से आएगा। हमारा टेस्टी टेस्टी बहुत ही जल्दी बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा वाटरमेलन मोहितो भी बन के रेडी है। अब हम चलते हैं Virgin Mojito जो सबका फेवरेट है। चलिए इसे भी इंस्टेंट तरीके से टेस्टी और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बनाएंगे। तो इसके लिए वही ग्लास में नींबू डालिए, इसमें थोड़ा ज़्यादा नींबू पड़ेगा, पाँच छः टुकड़े नींबू के डालिए, दो तीन चम्मच नींबू का रस डालिए, पुदीना के पत्ते डालिए और ऊपर डालिए पिसी हुई चीनी, क्योंकि हमने इसमें सोडा यूज़ करना है, हम स्प्राइट या कोई भी कोल्ड ड्रिंक नहीं यूज़ कर रहे। इसे कर दीजिए ऐसे ही हाथ से पाउंड कीजिए, थोड़ा सा क्रश कीजिए और ये हमारा बेस रेडी हो जाएगा मोहितो के लिए।
इसे ग्लास में, हमारे सर्विंग ग्लास में कर ट्रांसफ़र और ऊपर से डाली बर्फ़। बड़ी अच्छी सी पुदीना कूट के खुशबू आती है, वो मैं आपको बता नहीं सकती, उसके लिए आपको बनाना पड़ेगा। और ऊपर डालते हैं ठंडा ठंडा सोडा, मैंने बर्फ़ भी डाल दी है और ऊपर सोडा डाल रही हूँ और बढ़िया सा हमारा Virgin Mojito भी रेडी हो रहा है। तो देखिए, इतना आसानी से हमने घर पर Virgin Mojito जो बाज़ार में कितना महँगा ग्लास मिलता है, बन के रेडी हो गया। अब हम चल रहे हैं Jaljeera Mojito की तरफ़, जो कि बहुत ही रिफ्रेशिंग, बहुत ही डाइजेस्टिव, बहुत टेस्टी बनेगा। इसके लिए थोड़ा सा अदरक ले, मैं एक से दो ग्लास के लिए बता रही हूँ। छोटा टुकड़ा अदरक का और थोड़ा सा पुदीने के पत्ते ले लीजिए। मिक्सी में ब्लेंड करेंगे थोड़ी चीनी के साथ। देखिए मैंने इसमें चीनी पहले ही ऐड कर दी और थोड़ा काला नमक डाल रहे हैं और थोड़ा पानी डालेंगे आधा कप के करीब और इसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि पुदीने का और अदरक का जो है अच्छे से स्वाद आ जाए बाहर। इन्हें मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड करने के बाद छान लीजिए। तो हमारा कॉन्कॉक्शन जो है, बेस जो है रेडी हो गया Jaljeera Mojito के लिए। और इसे ही अब हम मोहितो में जैसे हमने बाकी जूसेस यूज़ किए ये करेंगे यूज़। हम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे, बस मैं इसमें चीनी अब नहीं डालूँगी। नींबू थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे, पुदीना के पत्ते डाल दिए और नींबू का रस है और नींबू के टुकड़े, इन्हें कूट लेते हैं और इसे कर देते हैं ग्लास में ट्रांसफ़र, सर्विंग ग्लास में। ऊपर से डालेंगे खूब सारी बर्फ़। और ये भुना जीरा बहुत इंपॉर्टेंट है, जब आप बना रहे हैं जलजीरा तो कैसे भूलेंगे। भुना जीरा नहीं होगा तो जलजीरा किस नाम का नाम ही खराब हो जाएगा। और ऊपर ही हमने रस निकाला था मिक्सी में, वो ऐड कर रहे हैं। खूब सारी बर्फ़ डाली और ऊपर डाल देंगे अब हम सोडा, ठंडा ठंडा सोडा ऐड करते हैं। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी बनने वाला, बहुत ही रिफ्रेशिंग Jaljeera Mojito भी बन के रेडी है, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो पहले कौन सा बनाने वाले हैं आप, मैंगो मोहितो, वाटरमेलन जलजीरा या फिर ये Virgin Mojito? जो मन में आता है बनाइए, बहुत ही टेस्टी हैं पीने में और बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग भी है। गर्मियों में क्या करें, है ना, रेस्टोरेंट से नहीं मंगाना है ना, घर पर कितना बढ़िया सा रेस्टोरेंट जैसा अगर ड्रिंक बन जाए तो कहना ही क्या। आपसे फिर मिलूंगी नई रेसिपीज़ के साथ। ये वीडियो ज़रूर दी गई रेसिपीज़ को आप ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। अगली बार आपसे फिर मिलूंगी रेसिपीज़ लेकर। वीडियो अच्छा लगा शेयर कीजिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।